Hello friends, welcome back. तो फ्रेंड्स, हाईसेंस ब्रांड ने 2023 के काफ़ी सारे 4K TV मॉडल लॉन्च किए हैं। काफ़ी सारे तो नहीं, लेकिन डेफिनेटली तीन चार मॉडल लॉन्च किए हैं। U6K, U7K, E7K और A7K। A7K जो मॉडल है ये है Hisense Tornado 3.0 model. Hisense Tornado 2.0 model 2022 में लॉन्च हुआ था। काफ़ी बढ़िया टीवी है, काफ़ी बढ़िया ये सीरीज़ है। तो अब यहाँ पर Tornado 3.0 सीरीज़ लॉन्च की गई है। तो चलिए जानते हैं कि दोनों में क्या-क्या डिफरेंसेस दिए गए हैं, दोनों में से कौन सा बेटर है, कौन सा आपको परचेज करना चाहिए, कौन सा परचेज नहीं करना चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो फ्रेंड्स, पहले बात करते हैं इन टीवी के लुक्स एंड डिज़ाइन के डिफरेंस के बारे में। तो लुक्स एंड डिज़ाइन में तो ऐसा बेसिकली कोई खास मेजर डिफरेंस नहीं दिया गया है। 99.99% जो लुक्स एंड डिज़ाइन है वो सेम टू सेम आपको दोनों ही टीवी में देखने को मिल जाएगा। थोड़ा सा जो नीचे लोअर बेजल है या नीचे जो बिल्ट इन साउंड बार दिया गया है उस पर जो लोगो वगैरह प्लेसमेंट किया गया है तो उसमें ही आपको थोड़ा सा डिफरेंस देखने को मिलेगा। और जो टेबल टॉप स्टैंड है उसमें आपको थोड़ा सा डिफरेंस देखने को मिल जाएगा। बहुत ज़्यादा लुक्स एंड डिज़ाइन में कोई मेजर डिफरेंस नहीं दिया गया है, तो इसमें तो ऑलमोस्ट ये टीवी सेम ही है। इन टीवी की डिस्प्ले स्पेसिफिकेशंस के डिफरेंस के बारे में अगर बात करें तो Hisense Tornado 2.0 मॉडल में आईपीएस पैनल दिया गया है, twelve hundred is to one static contrast ratio दिया गया है। फ्लिपकार्ट पे और अमेजोन पे दोनों ही जगह Hisense Tornado 2.0 मॉडल में आईपीएस पैनल ही मेंशन किया गया है। और जो इस टीवी को हमने चेक किया है तो उसमें भी आईपीएस पैनल ही था। अब यहाँ पर जो Hisense Tornado 3.0 मॉडल लॉन्च किया गया है, फ्लिपकार्ट पे इस टीवी की लिस्टिंग अगर देखते हैं तो वहाँ पर वीए पैनल मेंशन किया गया है, जबकि हाईसेंस इंडिया की अपनी वेबसाइट पे आईपीएस पैनल मेंशन किया गया है, twelve hundred is to one static contrast ratio दिया गया है Hisense Tornado 3.0 मॉडल में। तो पैनल टाइप में यहाँ पर कंफ्यूजन है Hisense Tornado 3.0 मॉडल के बारे में। हालांकि हाईसेंस इंडिया की वेबसाइट को ही हम यहाँ पर सच मानेंगे क्योंकि ऑफिशियल वेबसाइट है तो वहाँ पे जेन्युइन जो है स्पेक्स होनी चाहिए। तो I think दोनों ही टीवी मॉडल में आईपीएस पैनल ही मिल जाता है। इन टीवी की ब्राइटनेस निट्स के बारे में भी कंफ्यूजन है। जो Hisense Tornado 2.0 मॉडल है उसमें 400 निट्स की ब्राइटनेस क्लेम की गई थी, लेकिन उसको रियलिटी टेस्ट में वो 350 और 370 निट्स के आसपास में आई थी। अब यहाँ पर जो ये Tornado 3.0 मॉडल लॉन्च किया गया है तो हाईसेंस इंडिया की वेबसाइट पे अगर देखते हैं तो वहाँ पे 4000 निट्स की ब्राइटनेस मेंशन की गई है। I think वो 400 निट्स है, वो गलती से 4000 निट्स उन्होंने मेंशन वहाँ पर आ, कर दी है। लेकिन अगर फ्लिपकार्ट पे ब्राइटनेस निट्स चेक करते हैं Hisense Tornado 3.0 मॉडल की, तो जो 55 इंच का वेरिएंट है इसमें 350 निट्स की ब्राइटनेस मेंशन की गई है और जो 65 इंच का वेरिएंट है इसमें 330 निट्स की ब्राइटनेस मेंशन की गई है। तो ब्राइटनेस भी ऑलमोस्ट आपको दोनों ही टीवी मॉडल में सेम टू सेम मिलने वाली है, उसमें बहुत ज़्यादा कोई डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा। दोनों ही टीवी का जो नेटिव रिफ्रेश रेट है वो 60 हर्ट्ज दिया गया है। Tornado 2.0 मॉडल में 60 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ साथ MEMC technology का सपोर्ट मिल जाता है, जो कि आर्टिफिशियल तरीके से कुछ एक्स्ट्रा फ्रेम इंसर्ट करके 120 hertz like picture quality blur free दिखाने में आपको हेल्प करता है। वही Same to same Hisense Tornado 3.0 model में एच आर आर यानी कि high refresh rate 120 twenty hertz panel दिया गया है, जो कि सेम एम ई technology की तरह ही है। उसमें बहुत ज़्यादा कोई आपको ऐसा खास डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा। इसके अलावा टोर्नाडो 2.0 मॉडल में H D R ten, H D R ten plus, H L G and Dolby Vision का सपोर्ट मिल जाता है। टोर्नाडो 3.0 मॉडल की लिस्टिंग को फ्लिपकार्ट पे अगर देखते हैं तो वहाँ पर H D R ten plus mention नहीं किया गया है, जबकि हाईसेंस इंडिया की वेबसाइट पे टोर्नाडो 3.0 मॉडल में H D R ten, H D R ten plus, H L G, Dolby Vision का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। तो इनमें भी आपको कोई डिफरेंस देखने को नहीं मिलता है। इन टीवी के गेमिंग फीचर्स के बारे में बात करें तो दोनों ही टीवी में वी आर आर यानी कि वेरिएबल रिफ्रेश रेट और ए एल एल एम मोड का सपोर्ट आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर जो वेरिएबल रिफ्रेश रेट है ये 48 हर्ट्ज से लेकर और 60 हर्ट्ज तक ही वर्क करने वाला है। कल जब मैंने Hisense Tornado 3.0 मॉडल का डिटेल वीडियो अपलोड किया था उस टाइम पे फ्लिपकार्ट में इस टीवी की लिस्टिंग में A M D FreeSync premium का सपोर्ट मेंशन किया गया था, लेकिन अभी जो है वो A M D FreeSync premium का सपोर्ट टोर्नाडो 3.0 की लिस्टिंग से रिमूव कर दिया गया है और हाईसेंस इंडिया की वेबसाइट पे भी वो मेंशन नहीं है। इन टीवी के ऑडियो सिस्टम के डिफरेंस के बारे में बात करें तो जो टोर्नाडो 2.0 का 50 इंच और 55 इंच का वेरिएंट है, इसमें 102 वाट का ऑडियो आउटपुट दिया गया है, जबकि 65 इंच के वेरिएंट में 61 वाट का ऑडियो आउटपुट दिया गया है। लेकिन जो टोर्नाडो 3.0 मॉडल है इसके 50 इंच और 65 इंच दोनों ही वेरिएंट में 61 वाट का ऑडियो आउटपुट दिया गया है। तो यहाँ पर जो है ऑडियो आउटपुट का डिफरेंस आपको देखने को मिलेगा 55 इंच के वेरिएंट में, जो कि आपको ज़्यादा मिलता है टोर्नाडो 2.0 मॉडल में। तो ये तो यहाँ पर आपको कुछ छोटे मोटे डिफरेंस देखने को मिल जाएंगे इन टीवी की स्पेसिफिकेशंस में। बात करें इन टीवी के प्राइस के डिफरेंस के बारे में तो वो आप यहाँ पर स्क्रीन पर देख सकते हैं। जो 55 इंच का वेरिएंट है इसका प्राइस यहाँ पे सेम टू सेम दिया गया है दोनों ही टीवी मॉडल का thirty three thousand nine hundred ninety nine rupees. और जो टोर्नाडो 2.0 मॉडल का 65 इंच का वेरिएंट है अमेजोन पे इसका प्राइस शो कर रहा है फिलहाल forty four thousand nine hundred ninety nine rupees. और टोर्नाडो 2.0 मॉडल के 65 इंच के वेरिएंट का प्राइस फ्लिपकार्ट पे शो कर रहा है forty six thousand nine hundred ninety nine rupees. और जो टोर्नाडो 3.0 मॉडल का 65 इंच का वेरिएंट है इसका प्राइस भी forty six thousand nine hundred ninety nine rupees ही शो कर रहा है। अब यहाँ पे बात करें कि इनमें कौन सा बेटर है, कौन सा आपको लेना चाहिए, कौन सा नहीं लेना चाहिए, तो देखिए यहाँ पर ये दोनों ही टीवी एग्जैक्टली सेम है, 99.99% सेम ही है। इनमें ऐसा कुछ मेजर डिफरेंस देखने को नहीं मिल रहा है। डेफिनेटली जो 55 इंच का वेरिएंट है तो टोर्नाडो 2.0 मॉडल का इसमें 102 वाट का ऑडियो आउटपुट मिलता है, जबकि टोर्नाडो 3.0 मॉडल में 61 वाट का ऑडियो आउटपुट दिया गया है। और प्राइस दोनों ही टीवी का सेम है, सारी जो स्पेसिफिकेशंस हैं वो भी सेम है। तो I think यहाँ पर जो 55 इंच का वेरिएंट है वो टोर्नाडो 2.0 मॉडल का ही परचेज करना चाहिए। और जो टोर्नाडो 2.0 का 65 इंच का वेरिएंट है इसमें 61 वाट का ऑडियो आउटपुट दिया गया है और टोर्नाडो 3.0 मॉडल के 65 इंच के वेरिएंट में भी 61 वाट का ऑडियो आउटपुट दिया गया है, तो ये भी यहाँ पर आ, सेम ही है। तो यहाँ पर भी टोर्नाडो 2.0 मॉडल का आप वेरिएंट परचेज कर सकते हैं अमेजोन से, क्योंकि वो मिल रहा है forty four thousand nine hundred ninety nine rupees में। और टोर्नाडो 3.0 मॉडल का 65 इंच का वेरिएंट मिल रहा है forty six thousand nine hundred ninety nine rupees में। तो दोनों में से कोई भी टीवी आप परचेस कर सकते हैं, दोनों ही टीवी एग्जैक्टली सेम है, इनमें कुछ ऐसा खास मेजर डिफरेंस नहीं दिया गया है। एक चीज़ से आप यहाँ पर और डिसाइड कर सकते हैं कि कौन सा आपको लेना चाहिए। जिस टीवी पे भी आपको अच्छा डिस्काउंट देखने को मिल रहा है, जिस पे आपको अच्छे ऑफर देखने को मिल रहे हैं, अगर टोर्नाडो 3.0 मॉडल पे फ्लिपकार्ट पे अच्छे डिस्काउंट आपको मिल रहे हैं, अच्छे बैंक डिस्काउंट वहाँ पे दिए जा रहे हैं, अच्छा एक्सचेंज ऑफर अगर वहाँ पर आपको मिल रहा है, तो वहाँ से आप tornado 3.0 मॉडल परचेस कर लें। अगर आपको अमेज़ोन पे डिस्काउंट अच्छे मिल रहे हैं तो आप अमेज़ोन से परचेज़ कर लें। काफ़ी अलग अलग क्रेडिट कार्ड पे अलग अलग डिस्काउंट दिए जा रहे हैं, तो वो आप जो है देख सकते हैं अपने अकॉर्डिंग, अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग। तो जिस पे भी आपको अच्छा ऑफर लगने के बाद में प्राइस कम पड़ रहा है वो आप यहाँ पर ले लें अमेज़ोन से या फिर फ्लिपकार्ट से। तो इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। उम्मीद करता हूँ इन्फॉर्मेशन आप लोगों को पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक एंड शेयर, और अगर आपने पहली बार हमारे चैनल पर विजिट किया है तो चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।